नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल Hindi Sahitya के इतिहास में। आज का जो टॉपिक है वो भाषाओं के अनुक्रम से संबंधित है। हर बार NET JRF, KVS, TGT, PGT या कोई भी शिक्षक भर्ती परीक्षा होती है तो हर बार यहाँ से दो या तीन क्वेश्चन हर बार पूछते हैं। शुरू करने से पहले हर बार की तरह आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, शुरू करते हैं। भारतीय आर्य भाषा परिवार की भाषाओं का मूल स्रोत कौन सी भाषा है? तो वैदिक संस्कृति इसका सही उत्तर होगा। भाषा का मूल रूप कौन सा है? तो भाषा का मूल रूप मौखिक रूप है, वो भाषा का मूल रूप कहलाता है। चौथा क्वेश्चन है, खड़ी बोली हिंदी का साहित्यिक रूप किस शताब्दी में विकसित हुआ था? तो खड़ी बोली हिंदी का जो विकसित रूप है वो 19वीं शताब्दी में विकसित हुआ था। पांचवा क्वेश्चन है, हिंदी को भारतीय संविधान में संघ की राजभाषा के रूप में कब मान्यता मिली थी? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को मान्यता मिली थी। अगला क्वेश्चन है, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किस पत्रिका के माध्यम से खड़ी बोली हिंदी को परिष्कृत और परिमार्जित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो इसका सही उत्तर होगा सरस्वती पत्रिका। अगला क्वेश्चन है, उत्तर भारत की खड़ी बोली हिंदी दक्षिण में किस रूप में विकसित हुई थी? तो इसका सही उत्तर है दक्षिणी हिंदी। अगला क्वेश्चन है, मध्यकाल में राजकाज की भाषा के रूप में किस भाषा को मान्यता मिली थी? तो इसका सही उत्तर है फारसी। नौवां क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी? इसका सही उत्तर है अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस। अगला क्वेश्चन है, ब्रज भाषा और अवधी किस काल की काव्य भाषाएं हैं? तो इसका सही उत्तर है मध्यकाल। अगला क्वेश्चन है, हिंदी की बोलियों को कितने वर्गों में रखा गया है? तो हिंदी की बोलियों को पांच वर्गों में रखा गया है। बुंदेली और कन्नौजी बोली हिंदी की किस उपभाषा वर्ग की बोली है?
इसका सही उत्तर होगा पश्चिमी हिंदी। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का विकास किससे हुआ था? इसका सही उत्तर है अपभ्रंश। भोजपुरी मूलतः किस प्रदेश की बोली है? तो भोजपुरी मूलतः बिहार की बोली है। अगला क्वेश्चन है, मानक हिंदी का विकास किस बोली से हुआ था? तो इसका सही उत्तर है खड़ी बोली हिंदी से। भाषा के संदर्भ में अशुद्ध कथन कौन सा है? तो इसका सही उत्तर होगा भाषा सामाजिक वस्तु नहीं है। अगला क्वेश्चन है, लिपि के विकास क्रम में पहली लिपि कौन सी है? तो इसका सही उत्तर है चित्रलिपि। मिथिल कोकिला किसे कहा जाता है? तो मिथिला कोकिला विद्यापति को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कृष्ण काव्य की अपार संपदा किस भाषा में मिलती है? तो इसका सही उत्तर होगा ब्रज भाषा में। अगला क्वेश्चन है, ब्रज भाषा, खड़ी बोली, हरियाणवी, बुंदेली और कन्नौजी बोलियां हिंदी की बोलियों के किस वर्ग में सम्मिलित है? तो पश्चिमी हिंदी में। हमारा अगला क्वेश्चन है, मुगल काल में हिंदी भाषा पर प्रभाव डालने वाली भाषा कौन सी है? तो सही उत्तर होगा फारसी। इन लिपियों में से कौन सी लिपि पहले उर्दू लिपि की भांति दाएं से बाएं लिखी जाती थी? तो इसका सही उत्तर है खरोष्ठी लिपि। अगला क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि में हिंदी के अतिरिक्त और कौन सी भाषा लिखी जाती है? तो इसका सही उत्तर होगा मराठी। अगला क्वेश्चन है, मेवाती और हाड़ौती बोलियां हिंदी में किस वर्ग की बोलियां हैं? तो ये राजस्थानी वर्ग की बोलियां हैं। अगला क्वेश्चन है, अधिकतर भारतीय भाषाओं की लिपियों का विकास किस प्राचीन लिपि से हुआ था? तो इसका सही उत्तर होगा ब्राह्मी लिपि से। अगला क्वेश्चन है, इनमें से हिंदीतर भाषी राज्य कौन सा है? तो सही उत्तर होगा महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस दो के अनुसार संघ सरकार के कार्यों में अंग्रेजी का प्रयोग जारी रखने की व्यवस्था कब तक के लिए की गई थी? 25 जनवरी उन्नीस तक। अगला क्वेश्चन है, हिंदी में किस भाषा के अर्थ में पहले साधु भाषा, टकसाली भाषा तथा परिनिष्ठ भाषा का प्रयोग होता था?
इसका सही उत्तर है मानक भाषा के रूप में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियाँ किस कवि की है? जामे रस कछु होता है, फडत ताही सब कोई, बात अनूठी चाहिए भाषा कोहू होय। तो इसका सही उत्तर होगा भारतेंदु हरिश्चंद्र की ये पंक्तियाँ हैं। अगला क्वेश्चन है, हिंदी खड़ी बोली गद्य के विकास में किस साहित्यकार ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो इसका राइट आंसर होगा सदल मिश्र ने। पाणिनि ने किस ग्रंथ के द्वारा भाषा को एक रूपता देने का प्रयास किया था? तो पाणिनि की जो पुस्तक है वो अष्टाध्यायी है। अगला बत्तीसवां क्वेश्चन है, पुरानी हिंदी को किस भाषा का समानार्थक माना जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा ब अपभ्रंश। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी हिंदी का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ था? तो शौरसेनी अपभ्रंश से इसका विकास हुआ था। अगला चौंतीसवां क्वेश्चन है, पूर्व हिंदी की बोलियाँ अपभ्रंश के किस रूप में विकसित हुई है? तो ये अर्धमागधी में विकसित हुई है। अगला पैंतीसवां क्वेश्चन है, भाषा विज्ञान के किस खंड में पद से वाक्य बनाने की प्रक्रिया का वर्णनात्मक, तुलनात्मक तथा ऐतिहासिक दृष्टि से अध्ययन होता है? तो वाक्य विज्ञान के रूप में इसका अध्ययन होता है। अगला क्वेश्चन है, पाली प्राकृत भाषाएँ किससे विकसित हुई थी? तो वैदिक संस्कृति से पाली प्राकृतिक भाषाएँ विकसित हुई थी। अगला क्वेश्चन है, भाषा के संदर्भ में महात्मा गांधी ने किसका समर्थन किया था? तो महात्मा गांधी ने हिंदुस्तानी का समर्थन किया था। अगला क्वेश्चन है, खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है? तो खड़ी बोली का जो दूसरा नाम है वो कोरवी है। अगला क्वेश्चन है, अवधी बोली का केंद्र स्थान क्या है? तो अवधी बोली का जो केंद्र का जो स्थान है वो अयोध्या है। चालीसवां क्वेश्चन है, खड़ी बोली का प्रयोग साहित्यिक हिंदी खड़ी बोली के अर्थ अतिरिक्त किस अर्थ में होता है? तो इसका सही उत्तर होगा दिल्ली मेरठ के आसपास की लोक बोली के अर्थ के रूप में विकसित हुई थी। अगला क्वेश्चन है, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कहने वाले प्रथम लेखक कौन थे? तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, हर बार परीक्षा में इसको पूछा जाता है।
अगला क्वेश्चन है, अपभ्रंश के प्रथम महाकवि कौन थे? तो अपभ्रंश के जो प्रथम महाकवि हैं वो स्वयंभू हैं, सही उत्तर बी होगा। अगला क्वेश्चन है, राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ था? तो राजभाषा अधिनियम सन उन्नीस में पारित हुआ था। राजभाषा अधिनियम में संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ सड़सठ में राजभाषा अधिनियम में संशोधन किया गया था। पैंतालीसवां क्वेश्चन है, सन 1955 में राष्ट्रपति ने जिस राजभाषा आयोग की नियुक्ति की उसमें कितने सदस्य थे? तो इसमें 21 सदस्य थे। अगला क्वेश्चन है, हिंदी हिंदुस्तानी के भाषा संबंधी विवाद में किसके नेतृत्व में हिंदी की विजय हुई थी? तो इसका सही उत्तर होगा पुरुषोत्तम दास टंडन। अगला क्वेश्चन है, पंडित किशोरी दास वाजपेयी ने 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध को किस युग के नाम से अभिहित किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा लाल युग। अगला क्वेश्चन है, किस शताब्दी को हिंदी का प्रचार युग कहा जाता है? 19वीं शताब्दी को हिंदी का प्रचार युग कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा सी। आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और इसी तरह के आप NET, J R F, K V S, P G T या कोई भी शिक्षक भर्ती से संबंधित आप वीडियो और प्राप्त करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।